तो जैसे कि फेस्टिवल सीज़न चल रहा है तो इसके लिए आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही टेस्टी पनीर की मिठाई। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पर 250 ग्राम पनीर लिया है। ये आधा किलो पनीर है जिसके हम दो पीसेस में डिवाइड कर लेंगे। तो मैंने यहाँ पर 250 ग्राम पनीर ले लिया है। ये मिठाई इतनी अच्छी, इतनी सॉफ्ट बनकर तैयार होगी ना, बिल्कुल आपको लगेगी किसी बहुत बड़ी शॉप से आई है। बहुत ही ज़्यादा देखने में भी अच्छी होती है और खाने में भी बहुत टेस्टी होती है। तो इस तरीके से मैंने पनीर के जो है छोटे छोटे से क्यूब्स कर लिए हैं। इसके बाद हम इसे एक ग्राइंडर जार में डालकर एकदम इसको बारीक पीस लेंगे, जैसे मतलब एकदम क्रीम फॉर्म होती है ना, बिल्कुल उतना हम इसको बारीक यहाँ पर ग्राइंड कर लेंगे। तो ये देखिए पनीर जो है बहुत ही अच्छी तरीके से मैंने यहाँ पे ग्राइंड कर लिया है। अगर आप पनीर को ग्राइंड नहीं करना चाहते हैं तो कद्दू क्रश से आप जो इसको अच्छे से एकदम बारीक वाली साइड से भी कद्दू क्रश कर सकते हैं। अब हम इसको निकाल कर एक प्लेट में रख लेंगे। तो ये देखिए कितना स्मूथ हो गया है ये। ये जो मिठाई होती है ना बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होती है। आपको बिल्कुल भी यकीन नहीं होगा कि आपने बिना किसी गैस जलाए इतनी अच्छी मिठाई घर पर ही बनाकर तैयार कर ली है। तो यहाँ पर हम इसमें एक कप जो है नारियल का बुरादा डाल देंगे। तो मैंने यहाँ पर एक कप नारियल का बुरादा लिया है। इसके बाद हम इसमें डालेंगे पिसी हुई चीनी। तो यहाँ पर मैंने एक कप जो है इसमें पिसी हुई चीनी ऐड कर दी है। इसके बाद हम इसको अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। तो हम इसे जब तक मिक्स करेंगे जब तक सभी चीज़ें आपस में बहुत ही अच्छी तरीके से जो है मिक्स ना हो जाए। आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा इलायची पाउडर डाल सकते हैं, बट अगर आप इसमें इलायची पाउडर डालेंगे तो इसमें इलायची का फ्लेवर काफ़ी ज़्यादा इन्हेंस होने की वजह से इसका जो अपना फ्लेवर होता है ना वो दूध वाला, वो थोड़ा सा नीचे चला जाता है। तो ये आप पर डिपेंड करता है कि आपको इलायची का फ्लेवर पसंद है या नहीं पसंद है, आप चाहें तो उसको डाल सकते हैं। तो मैंने देखिए इसको इस तरीके से यहाँ डिवाइड कर लिया है। वन फोर्थ पार्ट अलग ले लिया है, बाकी वन थर्ड जो है अलग कर दिया है। इस इसमें हम जो है थोड़ा सा फूड कलर ऐड कर देंगे, तो आप अपनी पसंद से कोई भी फूड कलर इसमें ऐड कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर जो है येलो फूड कलर ऐड किया है इसमें। बिना गैस जलाए इतनी अच्छी मिठाई जब बनकर तैयार होगी ना तो आपको डेफिनेटली दिवाली पर इस मिठाई को ट्राई करना चाहिए। बहुत ही अच्छी हमारी जो है मिठाई बनकर तैयार होती है, बहुत ही अच्छा इसका फ्लेवर आता है। तो देखिए इस तरीके से हम जो इसकी छोटी छोटी सी बॉल बनाकर रेडी कर लेंगे। ये बहुत ही अच्छी जो है हमारी मिठाई बनकर यहाँ तैयार होगी। तो देखिए मैंने यहाँ पर सभी जो है येलो बॉल्स बनाकर तैयार कर लिए हैं। काफ़ी छोटी छोटी शेप में हमने इन बॉलों को बनाया है। तो येलो बॉल तो हमारी बनके जो है तैयार हो चुकी हैं। अब हम जो वाइट वाला पार्ट है इसकी छोटी छोटी से पेड़े कट कर लेते हैं। इतने बड़े हम इसमें से पेड़े कट करेंगे ताकि जो येलो बॉल है हम उसको इस वाइट वाले पेड़े के अंदर अच्छे तरीके से स्टफ़ कर सकें। तो हमने जो है यहाँ पर मीडियम साइज़ के पेड़े कट कर लिए थे। अब इसको इस तरीके से फैलाएंगे, जैसे हम जो है कचौड़ी के अंदर आलू की स्टफिंग भरते हैं उसी तरीके से आपको इसके अंदर जो है ऐसे फैला दें रोटी जैसा और फिर इसके अंदर हम जो है एक येलो जो है बॉल उठा के रख देंगे और उसके बाद चारों तरफ से उठाकर इसको अच्छे तरीके से चिपका देंगे ताकि सब तरीके से ये जो है येलो पार्ट अच्छे तरीके से अंदर बंद हो जाए। और अब आप जैसी चाहे इसको शेप दे सकते हैं, चाहे आप इसको गोल बनाएं या फिर ओवल बना दें या फिर स्क्वायर बना दें, ये हर तरीके से बहुत ही सुंदर दिखाई देता है। ये बहुत ही अच्छी हमारी जो है मिठाई बनकर तैयार हो चुकी है। बहुत ही कम मेहनत में बहुत ही अच्छी हमारी ये मिठाई बनकर तैयार होती है। तो आप इसे किसी भी फेस्टिवल पर जब आपके पास टाइम ना हो तो फटाफट से इस मिठाई को बनाकर आप तैयार कर सकते हैं। तो देखिए बिना गैस जलाए हमने कितने कम टाइम पर इतनी अच्छी मिठाई बनाकर तैयार कर दी है। तो इसी तरीके से हम सारे के सारे पेड़ों को स्टफ़ कर देंगे वाइट वाले स्टफिंग के अंदर और हमारी बहुत ही सुंदर सी मिठाई बनकर तैयार हो चुकी है। तो हमारी मिठाई बनकर एकदम तैयार है। अब हम इसके ऊपर चांदी का वर्क लगा देंगे ताकि ये बिल्कुल देखने में मार्केट के जैसी लगे। तो हमारी बहुत ही सुंदर, बहुत ही टेस्टी माउथ मेल्टिंग हमारी मिठाई बनकर तैयार हो चुकी है। तो इस दिवाली पर इस टेस्टी सी खूबसूरत सी मिठाई को ज़रूर बनाएं। कम टाइम में बहुत ही अच्छी हमारी मिठाई बनकर तैयार होती है। तो इस तरीके से आप इसको ट्राई कर सकते हैं। और अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कर दीजिए। इसी तरीके की अच्छी अच्छी वीडियो के लिए मेरे साथ जुड़े रहिए दिवाली सीरीज़ में। तो चलिए एक पीस को कट करके देखते हैं कि कितनी हमारी मिठाई जो है खूबसूरत बनकर तैयार हुई है। लग रही है ना ये एकदम फर्स्ट क्लास की मिठाई। तो ज़रूर से ट्राई करें इस दिवाली पर इस मिठाई को।